heart line, हमारी heart line मित्रों क्या क्या चीज़ों को इंगित करती है। सबसे पहले तो हमारे दिल को और दिल से जुड़ी हुई जो भावनाएँ हैं, अपनापन, परायापन, दुश्मनी, मित्रता, ये सब heart line की ही प्रॉपर्टीज़ हैं। इमोशंस, भावनाएँ, रिलेशनशिप, कब हमारी रिलेशनशिप बिगड़ जाएगी, एंटरप्रेन्योरशिप, उद्यमिता, और सबसे ज़्यादा जो प्रभाव इस रेखा में होता है वो है हेल्थ और वेल्थ। कैसे होना चाहिए हार्ट रेखा, heart line हमारी किस प्रकार होना चाहिए, वो आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे और जानेंगे उससे जुड़ी हुई अन्य जानकारियाँ। नमस्कार मित्रों, आप सब देख रहे हैं Palm Blog और इसमें जीवन ज्योतिष का मंथन करके अमृत प्रस्तुति की जाती है। जो मित्र अभी नए जुड़ रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे आपको नोटिफिकेशन टाइमली मिलते रहेंगे। मित्रों, heart line हमारे लोकेशन समझिए, हमारी प्राइमरी, हमारी प्राथमिक तीन लाइनें होती हैं। ऊपर मैंने स्क्रीन पे heart line बना दी है हथेली में, और प्राथमिक लाइनों में हमारी जीवन की रेखा और हमारी माइंड की रेखा, ये तीन रेखा हमारी प्रमुख रेखाएं हैं। ये तीनों होना ही चाहिए और इसकी मौजूदगी लगभग हर हाथों में होती है, कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन ये तीनों की प्राथमिक रेखाएं, ये तीनों प्राथमिक रेखाएं हथेली में होती ही होती हैं। मित्रों, आज हम जानेंगे heart line के बारे में, तो चलिए जानते हैं। heart line वो ये है हमारे बुध का पर्वत, ये है हमारे सूर्य का पर्वत, ये है हमारे शनि भगवान का पर्वत और ये है हमारे सूर्य भगवान का पर्वत। और अगर heart line निकलती है बुध रेखा से, यहाँ से निकलती है और ये यहाँ तक अगर पहुँच जाती है, गुरु पर्वत तक अगर पहुँच जाए और विष्णु सिंबल बना ले, तो मित्रों सबसे पहले आप अपना अपना हाथ देखिए कि विष्णु सिंबल बना हुआ है क्या आपके हाथ में। यदि विष्णु सिंबल बना है तो ये सक्सेस को डिफाइन करता है, बहुत ज़बरदस्त सक्सेस इनको मिलती है। और मित्रों, अगर आप किसी अपने बंधु बांधवों के हाथ में देखें ऐसा विष्णु साइन, तो उससे मित्रता ज़रूर करें, क्योंकि ऐसे लोग हर दुख में साथ देते हैं और रिलेशनशिप आखिरी तक निभाते हैं। विष्णु सिंबल जितने भी हाथों पे होता है, वैसे जातकों को बहुत सावधान रहना चाहिए। जीवन में कभी भी शॉर्टकट, किसी को धोखा देना, रिश्वत लेना, कोई भी गलत काम करना नहीं करना चाहिए मित्रों, क्योंकि ऐसा करने से हाथ की जो शक्तियाँ हैं वो नष्ट हो जाती है। यही विष्णु सिंबल हमको बताता है। और विष्णु सिंबल जिस प्रकार से बना है तो देखिए उसने शनि पर्वत को और बुध माफ़ कीजिए, गुरु पर्वत, इन दोनों पर्वतों पर बना हुआ है। देखिए दोनों को कवर किए हुए हैं। तो इस प्रकार अगर दोनों को कवर कर लेते हैं विष्णु सिंबल, तो हमें सौगातें गुरु की भी मिलेगी, ज्ञान मिलेगा, गुरुत्व मिलेगा, धर्म क्षेत्र में हम प्रवीण हो जाएंगे। हमको अपने अस्तित्व के जो समीकरण व्यक्ति जानना चाहता है कि जन्म क्या है, मृत्यु क्या है, जीवन क्या है, इन सब में वो पारंगत हो जाता है। और साथ ही साथ शनि पर्वत के होने से, शनि पर्वत का पुष्ट इसमें लगने से व्यक्ति संपत्तियां भी बहुत अच्छी खड़ी करता है, संसाधन बहुत अच्छे खड़े करता है। उसका दिमाग ऐसी ऐसी गतिविधियों को अंजाम देने लगता है कि उसके पास सद्गुण और लक्ष्मी आती ही आती है। अब हम बात करते हैं कि यदि heart line निकलती है और पूरे गुरु के पर्वत तक चली जाती है आखिरी तक, तो ऐसी heart line जो होती है मित्रों, मैंने बहुत हथेली देखी है और मैंने करीब तीन लाख से ज़्यादा हथेलियाँ देखी होंगी और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये रेखा बहुत दुर्लभ होती है, बहुत दुर्लभ रेखा है ये। अगर किसी के हाथ में यहाँ तक आखिरी तक गुरु के पर्वत तक बनी हुई है ये रेखा, बहुत दुर्लभ होते हैं और ऐसे व्यक्ति बिरले ही होते हैं। हम व्यक्ति की व्यक्तित्व जो की ऊंचाइयाँ देखकर हम बता सकते हैं कि इसके हाथ में इतनी बड़ी गुरु की रेखा होगी। बहुत दुर्लभ, बहुत बिरले लोगों के हाथ में होता है। और ये हेल्थ और वेल्थ में, हेल्थ और वेल्थ का इनको बहुत अच्छा पुष्ट मिलता है, दोनों तत्व बहुत बढ़ जाते हैं। अब कैसे लोगों के हाथ में ऐसी रेखा होती है इतनी लंबी? तो ये मठाधीश, शंकराचार्य, ऐसे व्यक्ति जो अध्यात्म की शिखर पर बैठे हों और ऐसे लोग धर्म, कर्म, दान, पुण्य में बहुत बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं, अति विश्वसनीय होते हैं, कई ट्रस्टों का संचालन करते हैं और अपनी ही बदौलत, अपने कर्म की बदौलत, अपनी कुव्वत की बदौलत ये बहुत अच्छा मुकाम पाते हैं, क्योंकि ऐसे लोगों के हाथ में हेल्थ और वेल्थ तो बहुत रहेगी, प्रेम विश्वास इनके हृदय में वास करता है और उसका आधिपत्य होता है, कोमल भावनाएँ इनके पास होती है और हर चीज़ में, हर मुसीबत में बहुत सहायता करने वाले लोग होते हैं, मार्मिक होते हैं, किसी का दुख वो देख नहीं सकते, धर्मज्ञ, मर्मज्ञ और रसज्ञ, क्योंकि गुरु का ज्ञान और गुरु का तत्व जिसको मिल जाए वो टॉनिक होता है। तो ऐसी रेखा अगर है आपके हाथ में, बहुत बिरले लोगों के हाथ में होती है, तो इसका मतलब है कि आपके पास में असीम ताकत है गुरु की। अब यदि देखिए, जो सबसे श्रेष्ठ रेखा कही गई है, जो सबसे श्रेष्ठ रेखा कही गई है, जो लोगों के हाथों में मिलती ही मिलती है, वो है कि गुरु के पर्वत तक पहुंचती है। गुरु के पर्वत तक जो अच्छी शिक्षा दीक्षा लेके बैठे हुए हैं, जो सामाजिक सरोकार वाले हैं, पद मान प्रतिष्ठा वाले हैं, उनके हाथ में इस प्रकार की रेखा गुरु पर्वत को टच करती हुई ज़रूर आपको मिल जाएगी। तो कैसे लोग होते हैं, ये भी अत्यंत श्रेष्ठ होते हैं, लेकिन जो लंबी रेखा वाली बात मैंने करी उससे कम होते हैं क्षमताओं में, और सबके लिए सोचते हैं, बुद्धिमान, हृदय से प्रेम करेंगे ही करेंगे और साथ निभाते हैं, आखिरी तक वो साथ निभाते हैं। जीवन बहुत अच्छा जीते हैं, किसी चीज़ की कमी नहीं होती है उनको, बहुत भव्य जीवन होते हैं। और मित्रों, अगर लक का साथ मिल जाए और सूर्य रेखा अच्छी हो जाए, इसी के साथ साथ अगर लक का साथ मिल जाए और सूर्य रेखा भी इनको प्राप्त हो जाए, तब ये एक बड़ा पद, जिसमें हम कह सकते हैं आईएएस, आईपीएस, ऐसे लोग बहुत बड़ा पद पा जाते हैं। और सूर्य इसमें बहुत अच्छे होना चाहिए और आपकी लक लाइन भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। हृदय से तो प्रेम करते ही हैं और अंत तक ये चीज़ों को निभाते हैं, संबंधों को निभाते हैं। हम कह सकते हैं कि जिनकी रेखाएँ यहाँ तक पहुँच रही हैं, एक पूर्ण व्यक्तित्व के व्यक्ति और मालिक होते हैं। अब हम लेते हैं मित्रों कि अगर heart line शनि पर्वत तक पहुँचती है, अब ऐसे जो व्यवसायी लोग हैं, व्यापारी लोग हैं, उनके हाथों में ये बहुत बनता है कि कहाँ तक है, ये शनि का पर्वत है और शनि के पर्वत तक ये अगर पहुँच जाती है तो शनि के पर्वत तक अगर पहुँच जाएगी तो व्यक्ति मनी माइंडेड हो जाएगा।
उसे धन चाहिए ही चाहिए है, उसका दिमाग ऐसे ऐसे खेल खेलने लगेगा कि उसको हर जगह धन नज़र आएगा और धन कमाने के लिए वो छल कपट का भी सहारा ले सकता है, अपना हित पहले देखेगा, स्वार्थी होगा। व्यापारी लोग होते हैं जो बड़े उत्पादनकर्ता होते हैं, बड़े फैक्ट्रियों के मालिक होते हैं, जो एकदम मनी माइंडेड होते हैं, और होना भी चाहिए, कोई इसमें गलत नहीं है। मनी माइंडेड होना गलत नहीं है, क्योंकि पैसा जो है वो वही व्यक्ति को जीवन में सुख प्रदान करने की कुव्वत रखता है। ऐसे लोग जिनकी हार्टलाइन शनि पर्वत पे आकर ख़त्म हो जाए तो ये छल कपट तो लेंगे, अपना हित भी साधेंगे और दिखावा भी करेंगे, सफल ज़रूर होते हैं मित्रों। और संपत्तियों के मामले में, संपत्तियों के मामले में सफल होते ही होते हैं। आप देखेंगे इनके आसपास luxury आइटम्स और भौतिक सुख जो हैं वो अत्यंत होंगे। लाइन साफ़ सुथरी होना चाहिए मित्रों, खंडित ना लाइन नहीं होना चाहिए। और ये लोग अपने आगे किसी की भी नहीं चलने देते हैं, क्योंकि इसके अंदर धन तो है, तो जो धनवान होता है वो अपनी बात प्रखरता से और पटक कर बोलता है, अपने विचार दूसरों पे अगर होता है तो लाद भी सकता है। अगर शनि रेखा तक पहुँच रही है, शनि पर्वत तक हार्टलाइन पहुँच रही है, तो ऐसे लोग नियोक्ता भी होते हैं जिनके हाथ के नीचे बहुत सैकड़ों लोग काम करते हैं। अब एक स्थिति और लेते हैं मित्रों, अगर हार्ट लाइन यहाँ से चले और सूर्य पर्वत तक ही आए बस, तब सूर्य पर्वत पर अगर आकर वो रुक जा रही है तो मित्रों इस पे सूर्य का प्रभाव बहुत ज़्यादा हो जाता है लाइन पर। ऐसा व्यक्ति, और ये तो आप लोगों को मालूम है कि सूर्य का प्रभाव कुंडली में भी हम जिस घर में बात करेंगे, सूर्य भगवान जहाँ बैठेंगे, कलयुग के साक्षात देवता है, जहाँ भी बैठेंगे उसका प्रभाव को जला देंगे। तो सूर्य पर्वत भी नीच पर्वत कहे गए हैं। क्यों? क्योंकि वो ऊर्जा से चीज़ों को जला देते हैं। तो ऐसा व्यक्ति अनुशासन हीन हो जाता है और कब कौन सा समय उसको करना है, कौन सा काम किस समय पे करना है, उसका विवेक इतना नहीं रहता है। वो ज़रूरत के अनुसार उसमें चुनाव करता है और वो अपने महत्वाकांक्षा को अंजाम देने की कोशिश करता है। अधिपात्य ऐसे लोग जो है पावर में किसी को दबाने में बड़े सक्षम हो जाते हैं और क्रोधी होता है व्यक्ति।
क्रोधी होता है व्यक्ति और अपने मन से वो क्या ना कर डाले, वो कम है, जिसे हम कहते हैं मनमतिया। मान सम्मान की इसको चाह तो बहुत होती है, मान सम्मान मिलता भी है। अब समाज में कुछ बदनाम लोग जो होते हैं, जिनसे दुनिया डरती है और सलाम ठोकती है, क्योंकि इसमें सूर्य का पुष्ट मिल गया है। और जब सूर्य का पुष्ट मिलेगा तो मान सम्मान जो व्यक्ति आपको देगा ज़रूर, लेकिन वो डर कर देगा, वो डर के कारण देगा। छल कपट भी ऐसे लोग खूब करते हैं। इसमें जो दमंगता हम कहते हैं, कुछ लोग आपने देखा समाज में रंगदारी वसूलते हैं, ऐसी रेखा वाले ये व्यक्ति होते हैं। अब एक स्थिति हम ले रहे हैं मित्रों, मैंने कई क्रिमिनल्स अपराधियों का भी हाथ देखा है, तो मेरे को अपराधियों के हाथ में मुझे यहाँ पे छोटी सी रेखा नज़र आती है बस। जो बहुत बड़े अपराधी हैं, जो जेलों में बंद हैं, तो उनके सूर्य पर्वत और शनि पर्वत तक ही सीमित होती है heart line, आगे नहीं बढ़ती है। और अगर heart line नीचे की तरफ इंगित हो रही है, दिख रही है, मंगल की तरफ दिख रही है, तो व्यक्ति बहुत चिड़चिड़ा, टची, क्रोधी, समाज में दमंगता से, रंगदारी से काम करने वाला भी होता है। तो क्योंकि यहाँ पे मंगल का पुष्ट मिल जाता है, तो क्रिमिनल के हाथ में बहुत छोटी सी रेखा heart line मिलेगी। और इसको क्यों मिलेगी? क्योंकि वो लोग उसमें, उन लोगों में दिल नहीं होता है दूसरों के प्रति, बहुत दिल छोटा सा, ये दिल छोटा बताती है, जो केवल अपने ही स्वार्थ के लिए जीता है और मरता है। अगर हार्ट की लाइन अब जैसे इस मॉडल हथेली में बनी है, अब इसमें भी चर्चा कर ले, ये बीचों बीच में चली गई है, ये बीचों बीच में चली गई है और यहाँ भी इसने एक विष्णु सिंबल बना लिया है। अब अगर बीचों बीच में चली जाए तो ये गुरु और ये शनि, अब इनके बीचों बीच में ये लाइन आ गई है। तो बीच में जब लाइन आ जाएगी तो दोनों पर्वतों का पुष्ट उसको मिलेगा। ये बहुत अच्छी स्थिति है मित्रों। यहाँ हमें धार्मिक गुण भी मिलते हैं यहाँ से, और धर्मज्ञ हम बन जाते हैं, दान पुण्य में हम विश्वास करने लगते हैं, धार्मिक क्षेत्र, धार्मिक ऊर्जा की प्राप्ति होती है, लोगों की संगत प्राप्त होती है, विस्तार होता है, और हमारे जो जो जीवन की जो कामनाएँ हैं, जो आत्मसम्मान, स्वाभिमान की हम बात करते हैं, वो बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि लोग इतनी इज्जत देते हैं। और अगर शनि का भी पुष्ट मिल जाता है तो ऐसे व्यक्तियों को संपत्तियों की भी प्राप्ति होती है, चाहे वो गुरु के कारण हो, धर्म के कारण हो, क्योंकि धार्मिक गतिविधियों में भी तो धन मिलता है। तो ऐसे लोगों के पास दोनों चीज़ें हो जाती है, वो धर्म में भी बहुत आगे बढ़ जाते हैं और संपत्तियाँ भी उनको शनि पर्वत से प्राप्त हो जाती हैं। इसमें जो पहुँचे हुए ज्योतिष हैं वो भी होते हैं, क्योंकि ज्योतिष के पास भी ज्ञान तो होना ही चाहिए गुरु का, और जो पहुँचा हुआ होगा उसके पास धन भी काफ़ी अच्छी संख्या में होगा। कुछ और हम प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। मित्रों, जब heart line ख़राब होती है तो हमें क्या इंडिकेशन देती है? heart line जब यहाँ से दौड़ती है तो हम देखेंगे कि बीचों बीच में कहीं मोटी ना हो जाए, कहीं उसके अंदर यव ना आ जाए, बिल्कुल सीधी होनी चाहिए और साफ़ सुथरी हो, बिल्कुल क्लीन हो। यदि यव आ जाते हैं बीच बीच में, तब हमें इन यवों का भुगतान करना पड़ता है। ये हमारे हेल्थ इश्यूज़ को रिलेट ज़्यादा करते हैं। अब देखिए, यदि एक कोई लाइन यहाँ से नीचे की तरफ अगर निकल रही है heart line से, तो ये हमारे क्रोध को दिखाती है, और हम अगर हमने किसी को उधार दिया तो वो पैसे प्राप्त नहीं होंगे, यह भी दिखाती है। तो मित्रों, अगर अगर लाइन पे यव बन जाते हैं तो ये, और उसके अंदर अगर सफ़ेद दाने भी हो जाएं, उसके अंदर सफ़ेद दाने जैसे दिखने लगे, तब ये stress, anxiety, blood pressure, sugar, तो कैसे जानेंगे हम ब्लड प्रेशर, शुगर, जो आज सबसे बड़ी समस्या हो गई है हमारे समाज में, हम heart line को देखकर समझ जाते हैं कि heart line पे अगर डिस्टरबेंस होगा, यव पड़े हैं, वाइट स्पॉट आ गए हैं उसके अंदर, तो ये हमारा एंजाइटी और स्ट्रेस लेवल को भी बताती है। heart line हमारे हार्ट और हमारी भावनाएं, जैसा मैंने प्रारंभ में बोला, emotions, relation, success, health, wealth, हमारे प्रायोजन, हमारा स्वार्थ, हमारी सहायता करने की लोगों को जो तासीर होती है उस बारे में बताती है। तो मित्रों, आज हमने heart line के बारे में कुछ प्राथमिक जानकारी प्राप्त की है। आप लोग अपने अपने हाथ में देखिए कि आपकी heart line कौन से वर्ग में स्थान पा रही है और उसकी प्रॉपर्टी क्या-क्या होगी। ये देखकर समझकर कमेंट ज़रूर करें मित्रों। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मित्रों चलते चलते सब्सक्राइब भी करते जाना। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। बने रहिए मित्रों Palm Blog पे। Stay tuned.